यूटूब लर्निंग प्रोग्राम के इस साथवे वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। इस वीडियो में हम यूटूब चैनल के होम पेज पर स्पोटलाइट वीडियो लगाना सीखेंगे। मतलब जब आपके यूटूब चैनल पर कोई सब्सक्राइबर या फिर नोन सब्सक्राइबर आता है तो जब वो नोन सब्सक्राइबर रहता है तब उसको अलग वीडियो होम पेज पर दिखता है और वो जब सब्सक्राइब कर लेता है तो उसको अलग वीडियो होम पेज पर को दिखा सकते हो और वो जब सब्सक्राइब कर एक अलग वीडियो दिखा सकते हो तो दोस्तोह इसके लिए आपको क्या करना है आपको अपने चैनल के उपर जाना है जैसे ही YouTube Studio पे जाएंगे तो यहाँ पर आप देखिए Customization का Option आपको देखने को मिलेगा इस Customization के Option को देखने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं Video Spotlight का Option आपको मिल जाएगा तो आज के वीडियो में दोस्तों इसी Option के बारे में हम बात करने वाले हैं जब भी कोई Unsubscribe वेक्ती आपके चैनल पर आता है तो उसको एक वीडियो का इंट्रो देखने को मिलता है जब वो आपका सब्सक्राइबर बन जाता है तो उसके बाद उसको दूसरा वीडियो देखने को मिलता है उसी चैनल पर जबकि आपने उस सेटिंग में कोई चैनल नहीं किया तब भी तो दोस्तों इसके लिए यहाँ पर दो सेटिंग आपको मिलती है पहला सेटिंग उपर है इस पर लिखा है चैनल ट्रेलर फोर पिपिल हूँ हैवन्ट सब्सक्राइब मतलब वो लोग जिन्होंने आपके चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है उनके लिए आप कौन सा ट्रेलर दिखाना चाते हैं तो यहाँ पर अगर आपके कोई वीडियो नहीं जुड़ा होगा तो यहाँ पर आपको एड़ का ओप्शन मिलेगा अगर आपके कोई वीडियो जुड़ा है तो यहाँ पर त्री डोट पर आपको चेंज वीडियो या फिर रिमूव वीडियो का ओप्शन आपको मिलेगा यहाँ पर अभी मैं चेंज वीडियो के ओप्शन पर क्लिक करूँगा तो मेरे बहुत सारे वीडियो यहाँ पर खुल जाएंगे मैं क्या करूंगा उसमें से वो वीडियो लगाऊंगा जो की मेरे सबसे अच्छा वीडियो है अब तक यूटूब चैनल पर क्योंकि जो वेक्ती मेरा सब्सक्राइबर नहीं है उसको मैं ऐसा वीडियो दिखाऊंगा ताकि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेगा तब उसको होम पेज पर दूसरी वीडियो देखने को मिलेगी तो उसके लिए यहाँ पर फीचर वीडियो फोर रिटर्निंग सब्सक्राइबर जब वो subscriber हमारा बन जाता है तो उसके लिए यहाँ पर दूसरी वीडियो हम provide कराते हैं तो यहाँ पर add का option मिलेगा, add के option पर click करने के बाद ठीक वही process आपको करनी है तो यहाँ पर हम कोई दूसरा वीडियो यहाँ पर हम लगा देते हैं तो यह वाला वीडियो हमने यहाँ पर लगा दिया है और simply इसको कर देते हैं publish तो दोस्तों आज हमने सीखा वीडियो spotlight का option कैसे लगाते हैं तो मिलते हैं lesson number 8 में जो की हमारा कल आने वाला है